उज्जेन के शेदी सिमा छेत्र हो या फिर तैसिलों में निवास करते हो या फिर गामिन छेत्र में रहने वाले गरीब परिवार है जो मेहरत मजदूरी करते हैं और अपना कुजर बसर करते हैं पर अब ये परिवार बरती महेंगाई की मार से परिसान हो रहा है इनकी परिसानी यह है कि जहां दिन में यह 200-200 रुपय का काम करते हैं और जब शाम को पेट भरने के लिए सब्जी बना जाती है तो सब्जी में उपयोग आने वाला मिठा तेल सोयाबिन का इतना महेंगा होता है कि अब इनकी पहुत से दूर होता जा रहा है इस समय सोयाबिन सब्सक्राइब करते हैं और काम करने के लिए और क्या रहता हैं क की। लोग पढ़े हैं अच्छा अच्छा मुला नाम है मेहत मजदूरी करते हैं अपना गुजर बसर करते हैं अच्छा मदनविया बात कर रहे हैं तो करीब 6 या 7 महीने पहले जो तेल मीठा तेल 80 रुपे किलो था घर में उपयोग में आता है असी रुपे पचुतार 80 रुपे किलो था आज वह 120 रुपे किलो हो गया तो क्या दिक्कत आती क्या परिशानी आती है तो कैसे सबजी बन पाएगी कैसे रोटी खावाएंगी और क्या कर पाएंगे अच्छा मीठे तेल के भाव बढ़ने से दिक्कत परिशानी हो रही कि नहीं हो रही और यारी बहुत हो रही है दादा पताई क्या नाम है आपका मांसिक जी क्या काम करते हैं आप लोग खेती मजदूरी करते हैं जो मीठा तेल करीब 6-7 महिने पेले 55 रुपे किलो था अभ करेते सबजी बनती होगी और क्या रहता है क्या पर रेसानी हाती डूब व te और मीठा तेल गए आदा किलो गए एक किलो करें करें साब मारी मजबुरी में मुझे पूरू करां खाइं कर अच्छा आप मुझे अंधन अंधन अरी करें हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे डेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी ना भूले